Molecular Systematics. In this module, we will discuss application of molecular systematics. कि Molecular Systematics को हम कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं, इसकी एप्लीकेशंस क्या हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो Molecular Systematics का जो इस्तेमाल है वो टैक्सोनॉमिक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए है। फॉर एग्जांपल, जब हम ऑर्गेनिजम्स को मॉर्फोलॉजिकल करैक्टर्स की बेस के ऊपर आइडेंटिफाई करते हैं तो सम टाइम बहुत सारे इंडिविजुअल्स ऐसे होते हैं जो देखने में एक दूसरे से बहुत ज़्यादा रिजेंबल कर रहे होते हैं, लेकिन जब हम डिटेल स्टडी करते हैं तो पता चलता है कि इनके अंदर जो सिमिलैरिटी है वो इन्वायरमेंटल कंडीशंस की वजह से है, लेकिन इनका जो जेनेटिक डाटा है वो डिफरेंट है। इसी तरीके से बहुत सारी स्पीशीज देखने में डिफरेंट लग रही होती है, बहुत सारे इंडिविजुअल्स देखने में डिफरेंट लग रहे होते हैं, लेकिन वो एक ही स्पीशीज के मेंबर होते हैं। उनके अंदर जो इन्वायरमेंटल कंडीशंस हैं, उन इन्वायरमेंटल कंडीशंस की वजह से, क्योंकि वो डिफरेंट इन्वायरमेंटल कंडीशंस के अंदर रह रहे होते हैं, इस वजह से उनके अंदर वेरिएशंस आ जाती हैं। इस किस्म के जो टैक्सोनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने में जो टेक्स मॉलिक्यूलर टेक्सोनॉमी है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। इसी तरीके से रिसर्चर्स तमाम जो ग्रुप हैं उनका जो लाइफ ट्री है वो बनाना चाहते हैं। अब मॉर्फोलॉजिकल करैक्टर्स की बेस के ऊपर लाइफ ट्री बनाने के अंदर बहुत सारे मसाइल्स आते हैं। तो जो Molecular Systematics है इसके अंदर हम मुख्तलिफ ऑर्गेनिज्म का जो डीएनए है उसको आइसोलेट करते हैं, उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं और उसके बाद उसको कंपेयर करते हैं मुख्तलिफ ऑर्गेनिजम्स के साथ। इस तरीके से फॉर एग्जांपल हम स्कॉर्पियन का लाइफ ट्री बना सकते हैं, हम स्पाइडर्स का लाइफ ट्री बना सकते हैं, हम लिजर्ड्स का लाइफ ट्री बना सकते हैं। तो Molecular Systematics ने लाइफ ट्री बनाने का जो मसला है उसको बहुत हद तक सॉल्व कर दिया है, बहुत उसको क्विक कर दिया है। इसी तरीके से बहुत सारे स्पेसिमन जब हम उसको आइडेंटिफाई करना चाहते हैं तो वो इमेच्योर स्टेज के अंदर होते हैं। तो इमेच्योर स्पेसिमन को मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स की बेस के ऊपर आइडेंटिफाई करना मुश्किल होता है, क्योंकि इमेच्योर स्पेसिमन के लिए जो कीज और कैटालॉग्स हैं उसकी अवेलेबिलिटी नहीं है या लिमिटेड कीज या कैटलॉग उनकी आइडेंटिफिकेशन के लिए अवेलेबल है। तमाम ग्रुप के लिए, तमाम ऑर्गेनिजम्स के लिए ये कीज अवेलेबल नहीं है। लेकिन जो मॉलिक्यूलर टेक्सोनॉमी है इसके अंदर ये पोटेंशियल मौजूद है कि इमेच्योर स्पेसिमन को भी उसके डीएनए के ज़रिए आसानी से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसका डीएनए उसको सीक्वेंस करें और उसको अवेलेबल जो डाटा बैंक है उसके साथ कंपेयर करें और मालूम कर करें कि ये किस स्पीशीज से बिलोंग करता है। इसी तरीके से जो क्रिप्टिक स्पीशीज हैं, क्रिप्टिक स्पीशीज की आइडेंटिफिकेशन के अंदर Molecular Systematics बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। इसी तरीके से बहुत सारे जो डिजीज़ वेक्टर्स हैं, जो कि बहुत सारे जो डिजीजेस के स्प्रेड के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, उनकी आइडेंटिफिकेशन, जिस तरह मॉस्किटोज की जो डिफरेंट स्पीशीज हैं उसको आइडेंटिफाई करने के अंदर Molecular Systematics अपना रोल प्ले कर रहा है। इसी तरीके से फूड ऑथेंटिसिटी टेस्टिंग, आमतौर पर जब एक फूड को प्रोसेस कर दिया जाता है तो उसके बाद ये आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल होता है कि ये जो फूड है ये किस स्पेसिमन से बिलोंग करती है। फॉर एग्जांपल हम फिश की बात करते हैं, एक फिश जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, उसकी बजाय एक शॉप वाला ऐसी फिश जिसका जो मीट है वो बहुत ज़्यादा चीप है, उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, उससे रिप्लेस कर देता है, लेकिन उसके अंदर वो ऐसे फ्लेवर्स ऐड कर देता है कि जो देखने से ये अंदाज़ा ना हो कि ये किस स्पेसिमेन का मीट है। तो इस किस्म के जो फ्रॉड्स होते हैं उनको मॉलिक्यूलर जो Systematics है उससे आसानी से आइडेंटिफाई किया जा सकता है। इसी तरीके से बहुत सारे जो ऑर्गेनिज्म हैं उनकी हंटिंग शूटिंग के ऊपर बैन है और उसकी जो ट्रेड है उसके ऊपर मुकम्मल पाबंदी है। बाज़ दफ़ा जब एक एनिमल का मीट एक कंट्री से दूसरे कंट्री के अंदर भेजा जाता है तो आसानी से उस मीट को आइडेंटिफाई किया जा सकता है अगर वो अपनी ओरिजिनल फॉर्म के अंदर है। लेकिन अगर उसको प्रोसेस कर दिया जाए तो प्रोसेस करने के बाद उसको आइडेंटिफाई करना कंपैरेटिवली मुश्किल हो जाता है। उस सूरत के अंदर जो Molecular Systematics है ये हेल्पफुल होती है। हम उसका जो डीएनए है उसको आइसोलेट करके, उसको सीक्वेंस करके तो अवेलेबल जो हमारे पास बैंक होता है उसके साथ कंपेयर करके पता चला चला लेते हैं कि ये मीट किस एनिमल का है, क्या ये ऐसे स्पेसिमेन का है, ऐसे एनिमल का है जिसकी जो ट्रेड है वो अलाउड है, ये किसी ऐसे एनिमल का मीट तो नहीं है जिसके ऊपर बैन है या रिस्ट्रिक्शंस हैं। इसी तरीके से अगर हमारे पास एक स्पेसिमन मौजूद है, हम उसको आइडेंटिफाई करना चाहते हैं, तो आम तौर पर जब हम मॉर्फोलॉजिकल आइडेंटिफिकेशन करते हैं तो मॉर्फोलॉजिकल आइडेंटिफिकेशन के लिए हमारे पास कुछ मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर्स होते हैं और हर स्पीशीज के अंदर, हर ग्रुप के अंदर कुछ खास करेक्टर्स हैं जिसकी बेस के ऊपर हम आइडेंटिफिकेशन करते हैं। अगर जब हम आइडेंटिफाई किसी स्पेसिमेन को कर रहे हों, उसके अंदर वो करेक्टर जिसको हम स्टडी करना चाहते हैं, जिसकी बेस के ऊपर हम आइडेंटिफिकेशन करना चाहते हैं, अगर वो किसी वजह से डैमेज हो गया है तो उस स्पेसिमेन को आइडेंटिफाई करना मॉर्फोलॉजिकल बेस के ऊपर मुश्किल होता है। तो इस सूरत के अंदर हम जो मोलेकुलर डाटा है उसकी हेल्प लेते हैं और उसकी बेस के ऊपर ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई करते हैं। इसी तरीके से सब स्पीशीज और सिबलिंग स्पीशीज की आइडेंटिफिकेशन के अंदर भी जो मॉलिक्यूलर डाटा है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।